प्रेम से बोलिए जय माता दी। मैं आलोक तिवारी आपका अपने इस चैनल पर स्वागत करता हूं और आज के इस वीडियो में हम कलश स्थापना के समय कलश के ऊपर नारियल कैसे रखा जाना चाहिए, इसी के संबंध में चर्चा करने जा रहे हैं। आदरणीय भक्तों, आप लोग जब भी घर में कोई पूजन, अनुष्ठान, यज्ञ इत्यादि करते होंगे तो कलश की स्थापना अवश्य करते होंगे। सभी पूजन में, अनुष्ठान में, यज्ञ में कलश की स्थापना बहुत ही महत्वपूर्ण होती है। कलश स्थापना बहुत ही पुण्य फलदायक होता है। लेकिन कलश की स्थापना इतनी महत्वपूर्ण क्यों होती है? कलश का स्थापना इतना पुण्य फलदायक क्यों माना गया है? कलशस्य मुखे विष्णु कंठे रुद्र समाश्रिताः मूले त्वस्य स्थितो ब्रह्मा मध्ये मातृगणाः स्मृताः। अर्थात कलश के मुख में विष्णुदेव का वास होता है, कलश के कंठ में रुद्र अर्थात भगवान भोलेनाथ का वास होता है, कलश के मूल में ब्रह्मदेव का एवं कलश के मध्य में सभी माताओं का वास होता है। कलश स्थापना में सदैव ध्यान रखना चाहिए कि कभी कोई गलती न होने पाए। और गलती आप कहां पर करते हैं? नारियल रखने में। कलश के ऊपर कैसे नारियल रखना चाहिए, आज उसी के बारे में हम जानकारी प्राप्त करेंगे। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं अपने चैनल के पुराने दर्शकों को धन्यवाद ज्ञापित करता हूं, लेकिन अपने चैनल के नवीन दर्शक जो पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं और अभी तक हमारा वीडियो सब्सक्राइब नहीं किए हैं, हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं, उनसे अनुरोध है कि आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी का बटन भी ऑन कर लीजिए, जिससे कि जब जब वीडियो अपलोड हो तो सबसे पहले सूचना आपको ही प्राप्त हो। तो आइए सबसे पहले हम आपको नारियल से परिचय करा देते हैं कि नारियल की स्थिति क्या होती है। यहाँ पर हम दो नारियल ले लिए हैं। इन्हीं नारियलों के माध्यम से हम आपको यह बताएंगे कि कलश के ऊपर नारियल कैसे रखना चाहिए, किस दिशा में रखना चाहिए। नारियल किधर उल्टा दिशा कहलाता है, किधर सीधा दिशा कहलाता है। यहाँ पर एक नारियल जटा वाला है जो छिला हुआ नहीं है, दूसरा छिला हुआ है। इन दोनों को इस तरीके से इसलिए रखा हूँ कि आपको पहचान आसानी से मिल सके। तो सबसे पहले मैं इस जटा वाले नारियल को बताता हूँ जो बिना छिला हुआ नारियल है। आप यहाँ पर इसे देख रहे हैं, यहाँ पर इसे देख रहे हैं। यह मुख का भाग होता है, यह पीछे का भाग होता है। यहाँ पर नारियल अपने पेड़ से जुड़ा हुआ होता है, इसलिए यह मुख का हिस्सा कहलाता है और यह पूंछ का हिस्सा कहलाता है। जब भी आप नारियल को छीलेंगे तो इधर से नारियल का मुख और नेत्र दिखाई देगा। यहाँ पर चूंकि इसमें जटा लगा हुआ है, पूरा जूट से भरा हुआ है, इसलिए इसमें इसका मुख और नेत्र दिखाई नहीं दे रहा है। इसी की पहचान कराने के लिए मैं एक छिला हुआ नारियल यहाँ पर आपके सामने रखा हूँ। इसे मैं पूरी तरह से छील लिया हूँ, लेकिन थोड़ी सी चोटी बचा करके रखा हूँ।
मैं आपको बता दूं कि जब भी आप नारियल छीलें तो इसे पूरी तरह से साफ न करें, इसकी जटाएं पूरी तरह से न हटाएं, इसकी चोटी थोड़ी सी बचा करके रखें। उसी तरह से मैं भी ये चोटी बचा करके रखा हूँ। अब आप इसे गौर से देखें तो यहाँ पर तीन बिंदु दिखाई दे रहे हैं। ऊपर के दोनों बिंदु इस नारियल के नेत्र हैं और यह नीचे का बिंदु इसका मुख है। कुछ नारियलों में तीन के बजाय दो ही बिंदु दिखाई देते हैं और वह एकाक्षी नारियल कहलाता है। उसे एक नेत्र और एक मुख मानते हैं। वह बहुत ही शुभ नारियल होता है, उसमें साक्षात लक्ष्मी जी का वास होता है। तो जब इधर मुख और नेत्र दिखाई दे रहा है तो यह सामने का हिस्सा हुआ। अब यह किधर दिखाई देता है? इधर, जिधर नारियल अपने पेड़ से लगा हुआ होता है वह मुख का हिस्सा कहलाता है। तो इसे ही आप मुख का हिस्सा मान करके कलश पर स्थापित करेंगे। तो आइए अब हम आपको बताते हैं कि कलश पर नारियल कैसे रखना चाहिए। गलत दिशा में रखा हुआ नारियल आपके लिए धन एवं स्वास्थ्य की हानि करा सकता है, शत्रुओं की वृद्धि करा सकता है, साथ ही साथ दुख का कारण भी बन सकता है। इसलिए किसी भी पूजन अनुष्ठान के समय कलश के ऊपर नारियल सही दिशा में रखा हुआ होना चाहिए, तभी पूर्णतः लाभ की प्राप्ति होती है। शास्त्रों में कलश पर नारियल रखने के विषय में बताया गया है, अधोमुखं शत्रु विवर्धनाय ऊर्ध्वस्य वक्त्रं बहुरोग वृद्धये प्राचीमुखं वित्त विनाशनाय तस्मात् शुभं सम्मुख नारिकेलम। आइए अब इस श्लोक के माध्यम से कलश के ऊपर सही दिशा में नारियल रखने की जानकारी प्राप्त करते हैं। श्लोक की पहली पंक्ति के अनुसार पर अधोमुखम शत्रु विवर्धनाय, अर्थात यदि आप नारियल का मुख नीचे की ओर रख करके कलश में इस तरह से रखते हैं तो आपके शत्रुओं की वृद्धि होती है। श्लोक के दूसरी पंक्ति के अनुसार पर ऊर्ध्वस्य वक्त्रम बहुरोग वृद्धये, अर्थात नारियल यदि खड़ा करके इसका मुख ऊपर की ओर रख करके कलश में इस तरह से रखते हैं तो रोग बढ़ता है, आपके घर में रहने वाले सदस्यों में से कोई न कोई बीमार रहेगा। इस श्लोक की तीसरी पंक्ति है प्राचीमुखम वित्त विनाशनाय, अर्थात यदि कलश पर नारियल का मुख, जो नारियल का मुख है, पूरब दिशा की ओर हो तो आर्थिक हानि होती है। कलश पर यदि पूरब दिशा में इस तरह से रख दिया जाए तो आर्थिक हानि होती है।
इस तरह से आप देखें तो तीन तरफ नारियल रखने से किसी न किसी तरह की हानि अवश्य होती है। तो फिर कलश पर नारियल कैसे रखें? तस्मात् शुभम सम्मुख नारिकेलम, अर्थात जब कलश पर रखे हुए नारियल का मुख पूजन करने वाले व्यक्ति की ओर हो तो लाभ और उन्नति की प्राप्ति होती है। यह मुख पूजनकर्ता की ओर अर्थात इस तरह से हो तब लाभ और उन्नति की प्राप्ति होती है। इस श्लोक में तीसरे बिंदु पर यह बात वर्णित है, प्राची मुखम वित्त विनाशनाय, अर्थात कलश पर रखे नारियल का मुख पूरब दिशा की ओर हो तो आर्थिक हानि होती है, इसलिए तस्मात् शुभम सम्मुख नारिकेलम, अर्थात कलश पर रखा हुआ नारियल पूजा करने वाले व्यक्ति की ओर होना चाहिए। इससे यह साबित होता है कि नारियल का मुख पश्चिम दिशा में होना चाहिए। क्यों? यदि पूरब दिशा में इस तरह से करके रख दिए तो वित्त का नाश होता है, और यदि पूजक की ओर रखेंगे तो इसे ऐसा रखना हुआ तो यह पश्चिम दिशा की ओर हो गया। शास्त्रों में ऐसा इसलिए वर्णित है कि आप जब भी कोई पूजन अनुष्ठान करने बैठते हैं तो पूर्व दिशा की ओर मुख करके बैठते हैं। ऐसी स्थिति में कलश पर रखे हुए नारियल का मुख पूरब दिशा में न हो करके पूजन करने वाले व्यक्ति की ओर इस तरह से होना चाहिए, जिससे कि व्यक्ति को, पूजा करने वाले व्यक्ति को लाभ और उन्नति की प्राप्ति हो सके। लेकिन कुछ स्थानों पर ऐसी भी समस्या आती है, यदि कोई इंसान पश्चिम दिशा की ओर मुख करके पूजन करे तो ऐसी स्थिति में यदि वह अपनी ओर मुख करके नारियल को रख देता है तो नारियल का मुख तो पूरब दिशा में हो गया, ऐसे में आर्थिक हानि हो सकती है। लेकिन इसमें डरने की कोई बात नहीं है, ऐसा नहीं है। सदैव इस नारियल का मुख पूजनकर्ता की ओर ही होना चाहिए। आप किसी भी दिशा में बैठ करके, किसी भी दिशा में मुख करके बैठिए, पूजन कीजिए, लेकिन इस नारियल का मुख सदैव आपकी ओर होना चाहिए। शास्त्र में यह वर्णित किया गया है कि कलश स्थापना में कलश के ऊपर जो नारियल रखना है उसका मुख अन्यत्र किसी भी दिशा में न हो करके पूजनकर्ता की ओर होना चाहिए, चाहे पूजनकर्ता किसी भी दिशा में मुख करके पूजन करने को बैठा हो। इसलिए आप सदैव एक बात का ध्यान रखें कि जब भी आप पूजन करने बैठें और कलश की स्थापना करें तो इस नारियल का मुख अन्यत्र किसी भी दिशा में न रखते हुए इसका मुख सदैव अपनी ओर ही रखें।
इस तरह से इस वीडियो के माध्यम से आपके सामने कलश के ऊपर नारियल सही दिशा में रखने के बारे में जानकारी प्रस्तुत की गई और मैं आशा करता हूं कि यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। यदि यह जानकारी आपको पसंद आई हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताइएगा और यदि इस वीडियो में कोई कमी रह गई हो तो वह भी मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताइएगा और साथ ही साथ इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर कीजिएगा, जिससे कि इस वीडियो के बारे में, इस वीडियो में दी गई जानकारी के बारे में, कलश के ऊपर नारियल सही दिशा में रखने के बारे में अधिक से अधिक लोग जानकारी प्राप्त कर सकें और अपने पूजन स्थल पर कलश स्थापना के समय नारियल सही दिशा में रख करके पूजन का पुण्य लाभ प्राप्त कर सकें। अब मुझे आज्ञा दीजिए, मिलते हैं अगले किसी ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बम बम भोलेनाथ की जय, माता रानी की जय, जय गुरुदेव।